सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम, जय मूल निवासी। साथियों, आज हम बात करेंगे उपमा कथा 11 की, जो कि मिलिंद प्रश्न इस किताब में है। तो उपमा कथा 11, इसका टाइटल है लोके का एक गुण। लोके यानी शायद लौकी का पौधा या ऐसा कुछ होगा, तो लोके का एक गुण। तो राजा मिलिंद जो है वो भिक्षु नागसेन से पूछते हैं कि आप कहते हैं कि एक भिक्षु को अर्हत बनने के लिए उसमें लोके का एक गुण होना चाहिए, तो वह लोके का कौन सा गुण होना चाहिए, वह गुण क्या है, कृपया आप इस बारे में बताइए। तब भिक्षु नागसेन उन्हें कहते हैं कि महाराज, लोके का एक गुण होता है कि लोके का जो पौधा है वो अपनी लताओं को लगातार फैलाता है, जहां भी उसे जैसा भी सहारा मिल जाए, घास का सहारा मिले या लकड़ी का मिले या पौधे का मिले, वो अपनी लताओं को लगातार फैलाते रहता है। तो उसी तरह बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के मार्ग पर चलने वाले भिक्षु ने भी अपने इस ज्ञान को लगातार अर्जित करते हुए फैलाना चाहिए और इतना शिक्षा ग्रहण कर लेनी चाहिए कि जिससे कि वह अर्हत पद को प्राप्त कर ले। अर्हत पद को प्राप्त करने का मतलब कि फिर अभी और आगे की शिक्षा जो है स्पेसिफिक उस संबंध में उसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है, उस संबंध में यानी बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के संबंध में। तो इस लेवल तक उस शिक्षा को ग्रहण करे, उसके लिए लगातार अपने बुद्धि का विकास करे। तो जैसे लोके की लता लगातार फैलती जाती है, वैसे ही अपने बुद्धि का लगातार विकास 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 करते जाना है और इस हद तक विकास करना है कि अर्हत्व पद प्राप्त हो। शब्द बाय शब्द भिक्षु नागसेन ने जो बताया है वो मैं पढ़ के बताता हूँ कि लोके की लता घास पर, लकड़ी पर या किसी दूसरी लता पर अपनी फुनगियों को फेंक कर फैल जाती है, यानी वो फुनगिया यानी वही जो ब्रांचेस निकलती है, को फेंक कर फैल जाती है। वैसे ही बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के मार्ग पर चलने वाले भिक्खु को ध्यान का आलंबन कर अर्हत्व पद पर पहुंच जाना चाहिए, फैल जाना चाहिए। महाराज धम्म सेनापति सारिपुत्र महाथेर ने भी कहा है। अब इसमें भिक्षु नागसेन धम्म सेनापति भंते सारिपुत्र का एग्जाम्पल देते हैं। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि वो अपनी बात करने के लिए सारिपुत्र भंते जी का उसके समर्थन में जो है उनका प्रवचन बताते हैं। तो उसमें इस गाथा में भी वो सारिपुत्त भंते का जो प्रवचन है उसको कोट करते हैं और कहते हैं कि सारिपुत्त भंते ने कहा है कि जैसे लोके की लता घास, लकड़ी या किसी दूसरी लता पर चढ़कर फुनगियों को बड़ा चढ़ाकर फैल जाती है, वैसे ही अरहत पद की इच्छा रखने वाले बुद्ध पुत्रों को, बुद्ध पुत्र यानी भिक्षु को ध्यान का आलंबन कर अरहत पद पर पहुंच जाना चाहिए। यानी कि ध्यान का आलंबन कर यानी वही है कि बहुजन हिताय बहुजन सुखाय के मार्ग पर चलते हुए अपनी बुद्धि का इतना विकास करना चाहिए कि उन्हें अरहत पद प्राप्त हो जाए।